गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं पल्लवी एक बार फिर से आप सारे लोगों का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल Aspirants Live में। तो आज के क्लास में हम देखेंगे करंट अफेयर की क्लासेस हैं, जिसमें हम कुछ ऐसे करंट अफेयर्स देखेंगे जो आपके सारे एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्योंकि आप सभी को पता है एग्जाम कोई भी हो आपका, चाहे वो बिहार ssc का हो, बिहार दरोगा का हो, सिविल कोर्ट का हो, या फिर बीपीएससी का हो, या फिर ssc का कोई भी एग्जाम हो, उसमें करंट अफेयर का जो रोल है वो अपना एक जो है अपना ही उसका एक महत्वपूर्ण रोल है। बोलते हैं इंपॉर्टेंट सेक्टर है आपका करंट अफेयर का। तो हम लोग आज देखेंगे करंट अफेयर। ये करंट अफेयर जो है आपकी daily current affairs हैं, जिसमें हम आपको जैसे 3 अक्टूबर हो गया, 4 अक्टूबर हो गया, 5, मतलब पर डे के हिसाब से daily current affairs ये जो है आती हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं अब पहले सवाल से। तो हमारा पहला सवाल है कि 3 OCTOBER 2024 को नई दिल्ली में आयोजित पर्यावरण और वन्यजीव पर अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव और फोरम का क्या नाम है। देखिए क्वेश्चन क्या है कि नई दिल्ली में आयोजित पर्यावरण और वन्यजीव पर अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव और फोरम का जो है आपका क्या नाम है। ठीक है, तो नाम पूछ रहे हैं आपसे यहाँ पे। ऑप्शन है आपका हरित पृथ्वी महोत्सव, वातावरण, इको वर्ल्ड फिल्म फेस्ट या फिर वाइल्ड इंडिया फिल्म फेस्टिवल। तो फिल्म महोत्सव और फोरम का नाम, तो फोरम और फिल्म महोत्सव का अगर हम नाम देखें तो वातावरण, क्या हो गया? वातावरण। अगर आप यहाँ देखिएगा तो नई दिल्ली में आयोजित पर्यावरण, ठीक है, क्या है? पर्यावरण और वन्यजीव, तो ये हमारे वातावरण में ही पाए जाते हैं। ठीक है, तो आप इस तरीके से भी क्वेश्चंस का आंसर लगा सकते हैं। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो गया? Option B. नेक्स्ट देखते हैं आगे है कि पर्यावरण और वन्य जीव पर अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव और फोरम वातावरण का उद्घाटन 3 OCTOBER 2024 को पर्यावरण भवन नई दिल्ली में किया गया। अब आप यहाँ पे ये भी देख सकते हैं, एक और क्वेश्चन बन गया कि इसका उद्घाटन कहाँ किया गया है, तो पर्यावरण भवन अब कहाँ पे है या तो नई दिल्ली में। कब किया गया है, तो 3 OCTOBER 2024 को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 कहाँ आयोजित किया जा रहा है। ऑप्शन है आपका ऑस्ट्रेलिया में, इंग्लैंड में, संयुक्त अरब अमीरात में या फिर भारत में। तो आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 जो है आपका वह संयुक्त अरब अमीरात में जो है आयोजित किया जा रहा है, यानी ऑप्शन सी आपका क्या हो गया इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 वर्तमान में 3 अक्टूबर से 20 अक्टूबर तक शारजाह और दुबई संयुक्त अरब अमीरात में जो है आयोजित किया जा रहा है। ठीक है, देखिए कब से कब तक, 3 अक्टूबर से 20 अक्टूबर तक। ठीक है, 3 अक्टूबर से 20 अक्टूबर तक। कहाँ पे, तो आपका ये है शारजाह और दुबई में। कहाँ पे, शारजाह और दुबई में संयुक्त अरब अमीरात। ठीक है, आयोजित किया जा रहा है।
नेक्स्ट है आपका कि OCTOBER 2024 में कैबिनेट द्वारा किन भाषाओं को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया है? शास्त्रीय भाषा का कब दिया गया है? तो 24 में ही दिया गया कैबिनेट द्वारा। एकदम करंट न्यूज है आपका। तो ऑप्शन है आपका हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम, मराठी, पाली, प्राकृत, असमिया और बंगाली, संस्कृत, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मराठी, असमिया, गुजराती, बंगाली, पाली और हिंदी। आपका इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन बी, यानी कि मराठी, पाली, प्राकृत, असमिया और बंगाली को जो है आपका कैबिनेट द्वारा जो है इन भाषाओं को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया है। कौन सी भाषा का? शास्त्रीय भाषा का। कब? तो OCTOBER 2024 में ही। ठीक है, जुलाई 2024 तक कितने देश अंतरराष्ट्रीय ऊर्जा दक्षता हब का हिस्सा थे? हब का जो है हिस्सा थे 10 देश, 12, 16, 20, तो 16 देश जुलाई 2024 तक। 2024 में मैक्सिको की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली? किसने जो है शपथ ली है? ठीक है, एंड्रेस मैनुअल लोपेज ओब्रेडोर ने, या फिर क्लाउडिया सीनबाब ने, मार्गरेटा जवाला ने, या फिर रोसारियो रॉबल्स ने। ठीक है, तो आपका इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका जो आपका राइट आंसर हो गया वह हो गया क्लाउडिया शीनबाम ने। ठीक है, ऑप्शन बी जो है आपका इसका राइट आंसर हो गया। पुनर्गठित मौद्रिक नीति एमपीसी के अध्यक्ष कौन है? आरबीआई के डिप्टी गवर्नर, आरबीआई के गवर्नर, भारत के वित्त मंत्री, मुख्य आर्थिक सलाहकार। ठीक है, तो आरबीआई के गवर्नर कौन हो गए? आरबीआई के गवर्नर जो आपके पुनर्गठित मौद्रिक नीति समिति के अध्यक्ष हैं। ठीक है, कौन है? आरबीआई के गवर्नर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। भारत सरकार ने 1 OCTOBER 2024 को, मतलब डेट भी आप लोग याद कर लीजिए, कब? 1 OCTOBER 2024 को मौद्रिक नीति समिति का पुनर्गठन किया। आरबीआई के गवर्नर समिति के पदेन अध्यक्ष हैं। ठीक है, आरबीआई के जो गवर्नर है वो समिति के पदेन अध्यक्ष हैं। अब आप लोग हमें कमेंट करके बताइएगा कि अभी करंट में आरबीआई के गवर्नर कौन है। ठीक है, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा कि आरबीआई के करंट में जो अभी गवर्नर है वो कौन है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला सवाल है कि स्वच्छ भारत दिवस किस राष्ट्रीय नेता की जयंती के साथ मनाया जाता है? जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, सरदार वल्लभ भाई पटेल या फिर महात्मा गांधी। आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया? महात्मा गांधी।
अक्टूबर है तो अक्टूबर में देखा जाए तो महात्मा गांधी का जो चर्चा है वो हर एक मतलब हर एक जगह होता है, क्योंकि उनकी जयंती है अक्टूबर में होती है। कब है तो 2 अक्टूबर को। कब उन्होंने जन्म लिया था तो 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को, ठीक। और सबसे बड़ी बात है कि उन्हें हम राष्ट्रपिता भी कहते हैं, बापू भी कहते हैं, और आज़ादी में जो है उनका बहुत ही बड़ा योगदान रहा है भारत के लिए, ठीक है। चलिए आगे है आपका कि 2 OCTOBER 2024 को स्वच्छ भारत मिशन की 10वीं वर्षगांठ स्वच्छ भारत दिवस 2024 मनाई गई। कब मनाई गई? तो 2 अक्टूबर को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि वर्ल्ड ग्रीन इकोनॉमिक फोरम को हाल ही में कहां उद्घाटन मतलब उद्घाटन किया गया है? उद्घाटन जो है किया गया है नई दिल्ली में, दुबई में, मुंबई में या फिर लंदन में, ठीक है। आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया? दुबई। ऑप्शन बी जो है आपका इसका राइट आंसर हो गया। ISSF junior 25 metre pistol में भारत के लिए स्वर्ण पदक किसने जीता है? स्वर्ण पदक किसने जीता है? ठीक है, ऑप्शन है आपका दिव्यांशी, आंचल सिंह, तेजस्विनी या फिर वेदांगी कपूर। तो दिव्यांशी जो है वो आपकी 25 मीटर पिस्टल में भारत के लिए स्वर्ण पदक जीता है। कब? तो ISSF junior 25 metre pistol में, ठीक है। कौन सा पदक? तो आपका स्वर्ण पदक यानी कि गोल्ड मेडल, ठीक है। ISSF junior विश्व चैंपियनशिप 25 मीटर पिस्टल में भारत की दिव्यांशी ने शानदार प्रदर्शन करते हुए स्वर्ण पदक यानी गोल्ड मेडल अपने नाम किया। दिव्यांशी ने इटली के क्रिस्टिना मैग्नानी को हराकर स्वर्ण पदक जीता। अब आपसे एग्जाम में ये भी पूछ सकता है कि दिव्यांशी किसे हराकर स्वर्ण पदक जीती? तो किसे हराकर स्वर्ण पदक जीती है? क्रिस्टीना मैग्नानी को, ठीक है। उन्होंने तेजस्विनी और विभूति भाटिया के साथ टीम स्वर्ण भी हासिल किया। वहीं पुरुष वर्ग में मुकेश नेलवल्ली, ठीक है, ने 25 मीटर पिस्टल और टीम स्पर्धा में 2 स्वर्ण पदक जीते हैं, ठीक है। मेल में कौन हो गए आपके? तो मुकेश नेलवल्ली, ठीक है। इन्होंने 25 मीटर पिस्टल और टीम स्पर्धा में 2 स्वर्ण पदक जीते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि पीएम मोदी ने किस राज्य में 4 बायोगैस यूनिट का अनावरण किया है? ऐसा कौन सा राज्य है जिसमें पीएम मोदी यानी नरेंद्र मोदी जो है वो 4 बायोगैस यूनिट का क्या किया? अनावरण किया है। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, असम या फिर हरियाणा? तो आपका वह राज्य हो गया असम।
ऑप्शन सी आपका क्या हो गया इसका? राइट आंसर हो गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वच्छता ही सेवा 2024 कार्यक्रम के हिस्से के रूप में असम में, कहां पे? असम में चार कन कंप्रेस्ड बायोगैस संयंत्रों के निर्माण का उद्घाटन किया। इस प्रोजेक्ट में गुवाहाटी, जोरहाट, शिवसागर और तिनसुकिया शामिल है। कौन कौन शामिल है? गुवाहाटी, जोरहाट, शिवसागर और तिनसुकिया जो है शामिल है। राज्य सरकार ऑयल इंडिया लिमिटेड, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय के सहयोग से 2024-25 तक कुल 25 सीबीजी संयंत्र स्थापित करने की योजना बन रही है। ठीक है, आप, आपका एक और क्वेश्चन बन गया कि 24-25 में कितनी सीबीजी संयंत्र स्थापित करने की योजना बन रही है, तो 25 सीबीजी संयंत्र स्थापित करने की योजना बन रही है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका कि नीति आयोग ने हाल ही में महिला उद्यमिता उद्यमिता मंच की शुरुआत किस राज्य के साथ की है? तेलंगाना, तमिलनाडु, असम या फिर हिमाचल प्रदेश? तो तेलंगाना के साथ। ऑप्शन ए आपका क्या हो गया इसका राइट आंसर हो गया। नीति आयोग ने डब्ल्यू ई हब और तेलंगाना सरकार के सहयोग से महिला उद्यमिता मंच यानी डब्ल्यू ई पी का अपना पहला राज्य, ठीक है, अपना पहला राज्य चैप्टर लॉन्च किया है। कौन सा चैप्टर लॉन्च किया है? तीस हजार से अधिक पंजीकृत महिला उद्यमियों और संघों के साथ डब्ल्यू ई पी में विभिन्न उद्योग क्षेत्रों में 400 से अधिक सलाहकार शामिल हैं। डब्ल्यू ई हब की मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीता पालचोला है। कौन है? सीता पलोचोला को डब्ल्यू ई पी तेलंगाना चैप्टर का मिशन निर्देशक नियुक्त किया गया है। ठीक है, आपसे यह भी पूछ सकता है कि डब्ल्यू ई पी तेलंगाना चैप्टर का मिशन निर्देशक किसे नियुक्त किया गया है, तो सीता पलोचोला को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। पीएम मोदी ने धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियान की शुरुआत किस राज्य में की है? ऑप्शन है आपका बिहार राज्य में, झारखंड राज्य में, छत्तीसगढ़ में या फिर उत्तर प्रदेश में। तो झारखंड में, कहां पे? झारखंड में। तो ऑप्शन बी आपका क्या हो गया इसका राइट आंसर हो गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महात्मा गांधी जयंती के अवसर पर यानी 2 अक्टूबर को, कब? 2 अक्टूबर को जो है आपका झारखंड के हजारीबाग में, झारखंड के हजारीबाग से धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्सर्ग अभियान, ठीक है, इसे हम शॉर्ट में कह सकते हैं D A J G U A, ठीक है, की शुरुआत की। केंद्र और राज्य के सहयोग वाले इस योजना का कुल परिव्यय उनासी हजार एक सौ छप्पन करोड़ रुपए हैं। केंद्र सरकार छप्पन हजार तीन सौ तैंतीस करोड़ रुपए और राज्य सरकार बाईस हजार आठ सौ तेईस करोड़ रुपए का अनुदान किया है। आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि केंद्र सरकार ने कितना अनुदान दिया है आपका, कितने रुपए का, तो आपका छप्पन हजार तीन सौ तैंतीस, ठीक, और राज्य सरकार ने दिया है बाईस हजार आठ सौ तेईस। टोटल मिला के आपका हो गया उनासी हजार एक सौ छप्पन करोड़ रुपए का जो है अनुदान दिया गया है। ये कल का क्वेश्चन है आपका, भारत में स्थित जोग या गरसोप्पा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? सरस्वती नदी पे, नर्मदा नदी पे, शरावती नदी पे, सिंधु नदी पे। तो आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। चलिए, जो बच्चे बिहार दरोगा की तैयारी करते हैं उनके लिए ये बैच है आपका डबल स्टार बैच, जिसमें आपको topic wise class, topic wise notes, daily classes, e book, दस हजार प्लस एमसीक्यू का पीडीएफ दिया जाएगा। नेक्स्ट है आपका कि जो बच्चे क्लर्क और प्यून की तैयारी करते हैं, ठीक है, तो क्लर्क और प्यून का जो है आपका रिवीजन बैच है। इस रिवीजन में बैच में जो है आपका पीटी प्लस मेंस दोनों की तैयारी करवाई जाएगी, जिसमें आपको रिकॉर्डेड क्लास, दस हजार प्लस एमसीक्यू का पीडीएफ जो कि आपका ऐप पे ऑलरेडी अपलोडेड है, और फिर इंटरव्यू के टाइम आप लोगों को स्पेशल डिस्काउंट दिया जाएगा। और जिन बच्चों को लगता है कि वो सिर्फ पीडीएफ से पढ़ सकते हैं तो उनके लिए आपका एक पीडीएफ वाली बैच, मतलब सिर्फ उसमें पीडीएफ है आपका दस हजार एमसीक्यू प्लस जो कि आपका अपडेटेड है, तो आप वो भी जाके वहां से परचेज कर सकते हैं। ऐप का लिंक जो है आपका कमेंट में पिन किया हुआ या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, ठीक है। वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें। वहां पे आपको सारे क्लासेस का नोटिफिकेशन और साथ में आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड किया जाता है। धन्यवाद।